जय हिंद, वंदे मातरम। Agri journey YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो भाई यहाँ पे हम mp pat का 2023 का आपका AG123 group के syllabus को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। वेटेज वाले आपके टॉपिक की भी यहाँ पे बात करेंगे, कौन वेटेज वाला टॉपिक है, ऑल डिटेल्स में बात करेंगे। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सभी स्टूडेंट जो है सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ऑथेंटिक जानकारी आपको Agri journey पर टाइम बाय टाइम मिलती रहेगी। बाकी आपको कोई भी डाउट, डाउट हो तो INSTAGRAM और TELEGRAM group की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में पिन कर रखी है, तो आप वहां पे ऐड हो सकते हो, ठीक है। आपने जो भी पर्सनल क्वेश्चन है आस्क कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे ऑब्जेक्टिव के लिए बहुत सारी बुक्स मैंने ऑलरेडी बताई हुई है, तो उनको जरूर एक बार परचेस कर लेना, बहुत अच्छी बुक है। फालतू बुक बिल्कुल भी मत पढ़ना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं ट्वेल्थ के बाद फालतू बुक्स पढ़ते रहते हैं, एग्जाम मेरा क्लियर हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि भाई परीक्षा बहुत मतलब जो आपकी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कुंजी वगैरह पढ़ते रहते हैं, बोले मेरा कुंजी पढ़ने से एग्जाम निकल जाएगा, मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर लगा लूंगा, ठीक है। इन सबके कर, इन सबको करने से एग्जाम नहीं निकलने वाला, ठीक है। मैं आपको पहले बताऊं, जब तक आप syllabus कंप्लीट नहीं करोगे, जो प्रॉपर ऑफिशियली जो syllabus है वो कंप्लीट करना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे आपके एग्रीकल्चर के syllabus के बारे में। तो एग्रीकल्चर में आप सभी को ऑलरेडी पता है कि आपके 50 क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है, 50 क्वेश्चन आते हैं और नॉन निगेटिव माइनस मार्किंग रहती है। AG123 group में स्टूडेंट को अगर पास होना है, मैं पहले बता दूं, तो एग्रीकल्चर आपका हो गया, ठीक है। एग्रीकल्चर के बाद आपकी जो एनिमल हस्बेंड्री होगी, ये 50-50 क्वेश्चन इसके आते हैं, तो इन पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है वेटेज वाले टॉपिक पर। मतलब ऑलरेडी आपका एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री तो कंप्लीट होना चाहिए। थोड़ी बहुत आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत सारे स्टूडेंट्स की टफ होती है, इसलिए इन पे भी आपको फोकस करने की जरूरत है, ठीक है। लेकिन इन पे ज्यादा फोकस करना, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ से ज्यादा आ रहे हैं। कम से कम अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पे दोनों को जो है 100 नंबर के आते हैं, तो कम से कम आपको 80 प्लस का स्कोर तो करना ही करना है दोनों में, 80 प्लस का, तब आप ये मान के चलिएगा कि बहुत अच्छा स्कोर एग्जाम में कर पाओगे, है ना। तो आप देख सकते हो 50 नंबर के आपके यहाँ पे क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। और सबसे पहले आपको बता दूं, जनरल एग्रीकल्चर पे फोकस करना है। जो जनरल एग्रीकल्चर आपकी बेसिक एग्रीकल्चर है, जैसे आपका एग्रीकल्चर का जो करंट डाटा हो गया, बहुत सारे क्वेश्चंस करंट डाटा से आते हैं, आप एक बार चेकआउट करना। आपको जनरल एग्रीकल्चर से मैं यहाँ पे मिनिमम बता रहा हूँ, आपको 8 से 10 क्वेश्चन तो पेपर में मिलेंगे, मिनिमम बात कर रहा हूं मैं, 8 से 10 क्वेश्चन मिनिमम, ठीक है। करंट डाटा से यहाँ पे जो आपकी प्रोडक्शन कंट्री है कि कौन सी कंट्री किस प्रोडक्शन में फर्स्ट नंबर पे है, चाइना इंडिया वगैरह इनका, और सबसे इंपॉर्टेंट लैंड एरिया, ठीक है। लैंड एरिया की आपकी हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स का कितना लैंड एरिया है, एग्रीकल्चर क्रॉप्स का कितना लैंड एरिया है, कौन किस क्रॉप का कहाँ पे ज्यादा जो है लैंड एरिया है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो ये जनरल एग्रीकल्चर का डाटा आपको एक बार जरूर जो है देख लेना है, ठीक है। मैं ऑलरेडी अपलोड करता रहता हूँ टेलीग्राम पर ये जनरल एग्रीकल्चर की चीजें, ठीक है। करंट अपडेट जो आपकी एग्रीकल्चर में आते हैं उनको जरूर एक बार देखते रहिएगा। एक पतली कॉपी जरूर बना लेना, उसमें जो भी आपका नया डाटा आता है उसको जरूर लिखते जाइएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें हैं ये, आपको एक पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होता है।
ट्वेल्थ के बाद आते हैं तो उनको नहीं पता होता कैसे क्या करना है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, तो एक बेसिक चीजें हैं ये, ठीक है। खुद से आप ऑलरेडी ये सारी चीजें सीख सकते हो। नेक्स्ट आपका जो यहाँ पे टॉपिक आता है वो आपका मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर, यानी खाद और उर्वरक। मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है भाई खाद और उर्वरक। आपके दो से तीन क्वेश्चन मिनिमम बता रहा हूँ आपको, दो से तीन क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं, ठीक है। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी वो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। तो नाइट्रोजन फर्टिलाइजर वगैरह, फास्फोरस, पोटास फर्टिलाइजर वगैरह, इनके बारे में पढ़ लेना, ठीक है। और आपकी खाद वगैरह के बारे में इनका जो संगठन होता है वो मोस्ट इंपोर्टेंट है। एग्जाम में यही डाटा बेसिस क्वेश्चन इससे ज्यादा आते हैं, तो इसको भी एक बार देख लीजिएगा। टॉपिक को कंप्लीट करते हुए चलना भाई। Crop classification most important topic है आपका एग्रीकल्चर में, जैसे हॉर्टिकल्चर है वैसे एग्रीनॉमिकल क्रॉप में आपका ये टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्रॉप क्लासिफिकेशन, जितनी भी आपकी एग्रोनॉमिकल क्रॉप्स हैं उनके आपको क्रोमोसोम नंबर, ठीक है, कम से कम एटलीस्ट ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। बीज दर क्या है, उनके उत्पत्ति स्थान क्या है, ठीक है, कितने उनको, उनकी उपज कितनी निकलती है, सारी चीजें, बेस क्रोमोसोम नंबर तो याद होना ही होना चाहिए। ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। चार से पांच क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते। इसकी बहुत सारी क्रॉप्स की आपकी वेरायटी होती है, मूंगफली वगैरह की फैलने वाली जाती, गुच्छेदार जाती, क्वेश्चन आते ही आते हैं एग्जाम में, तो एक बार इसको जरूर देखना, ठीक है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियोस आपकी बना रखी है वेराइटीज पर, देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, उसको चेकआउट कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट आपका soil science most important topic है ये भी। भाई देखो यहाँ पे एग्रीकल्चर में सारे टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट है। सभी को पता ऑलरेडी आपने प्रीवियस ईयर का एग्जाम पैटर्न देखा होगा कि पर्टिकुलर टॉपिक को टारगेट करके क्वेश्चन दे देते हैं। जैसे केमिस्ट्री में आपका कोलाइड प्रीवियस पहले मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक नहीं माना जाता था, बट अब आप देखिएगा प्रीवियस ईयर में आपके पांच से छह क्वेश्चन कोलाइड से डाल दिए, जबकि एक क्वेश्चन आया करता था एग्जाम में। तो भाई पता नहीं है कब कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन डाल दिए जाए। यहाँ पे आप देखिएगा सॉइल साइंस जो आपका मृदा विज्ञान most important, acidic soil, alkaline soil, rocks और आपकी सॉइल प्रोफाइल, इनसे क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो इसको एक बार आपको गहराई से पढ़ लेना है पूरा सॉइल प्रोफाइल के बारे में। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको ये टॉपिक मैं पर्टिकुलर तरीके से कंप्लीट करवाऊंगा आपके एग्जाम के टाइम तक, बिल्कुल भी आपने को परेशान नहीं होना है, क्लासेस ऑलरेडी आपकी लाइव चलेंगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स, ये आजकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आने लगा है बहुत ज्यादा। एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स में आपका नाबार्ड वगैरह से क्वेश्चन पूछ लेता है, नाबार्ड बैंक है ना, कब स्थापना हुई थी, कहाँ क्या था, ठीक है। लोन से संबंधित क्वेश्चन आ जाते हैं आपके, तीन प्रकार के लोन होते हैं, आपने ऑलरेडी पढ़े होंगे। और एसबीआई से संबंधित क्वेश्चन बैंक पूछ लेता है एग्जाम में, स्थापना कब हुई थी, कब क्या, तो ये डिटेल्स में इसको देख लेना एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स को। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे टिलेज एंड इरिगेशन, ये भी आपका बहुत ज्यादा बेटर टॉपिक है जिसमें इरिगेशन मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसमें पिलाऊ वगैरह से क्वेश्चन आ जाते हैं आपके टिलेज में, ठीक है। इरिगेशन मेथड आपको तो ऑलरेडी पता है, इरिगेशन मेथड कितनी इंपॉर्टेंट है। वाटर क्रॉप्स रिक्वायरमेंट, ठीक है, किस फसल की कितनी जल मांग है, पोटैटो की कितनी जल मांग है, धान की कितनी जल मांग है, आपकी वीट की कितनी जल मांग है, ठीक है, वो यहाँ पे पूछ लेता। तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, इनको टॉपिक को कवर करके रखना भाई, मैं आपको ऑलरेडी बता रहा हूँ, क्योंकि AG123 group के स्टूडेंट्स ने कई बार टेलीग्राम INSTAGRAM पर मेरे को मैसेज किया हुआ है कि भैया एग्री जो AG123 group का syllabus पैटर्न क्या है, मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है लेकिन उन्होंने नहीं देखा था, तो स्पेशल मेरे को एक वीडियो उनको उनके लिए जो यहाँ पे बनानी पड़ी, तो एक बार चेकआउट कर लेना भाई, ठीक है। इससे भी आपकी ये मान के चलिएगा कि तीन से चार क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन तो आप टिलेज से मान के चलिएगा और सिंचाई से आपके दो से तीन क्वेश्चन आप सिंचाई से मान के चलिएगा, आते ही आते हैं एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट आपका हॉर्टिकल्चर, तो इसके बारे में तो क्या कहने भाई, हॉर्टिकल्चर तो आप सभी को ऑलरेडी पता है कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दस से बारह क्वेश्चन आते ही आते हैं एग्जाम में हॉर्टिकल्चर से। और हॉर्टिकल्चर का वेटेज अब ऑलरेडी एग्जाम में, Competitive Exam में बढ़ रहा है, दिन प्रतिदिन हॉर्टिकल्चर का स्कोप आपका बढ़ ही रहा है, क्वेश्चन लेवल भी एग्जाम में बढ़ रहा है भाई, ठीक है। जनरल हॉर्टिकल्चर से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, कि प्रति व्यक्ति सब्जी कितनी खानी चाहिए, किस सब्जी का उत्पादन कितना है, ये जनरल आपके हॉर्टिकल्चर है। प्लांटिंग मेथड आप सभी को पता है, बहुत सारी प्लांटिंग मेथड होती है, कंटूर मेथड, पहाड़ी, बहुत वर्गाकार मेथड, ये सभी प्लांटिंग की मेथड है। वेजिटेबल का पूरा क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपोर्टेंट, आइए दस स्टार लगा लो भाई इस पे तो आप। वेजिटेबल क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, वेजिटेबल क्लासिफिकेशन बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। क्लासिफिकेशन का मतलब कि मौसम के आधार पर, जलवायु के आधार पर, कुलों के आधार पर, ठीक है, बुवाई के आधार पर, इस बहुत सारे बेसिस पे जो है वेजिटेबल्स को बांटा गया है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है। और किस क्रॉप में कितने क्रोमोसोम नंबर होते हैं, उसका उत्पत्ति स्थान क्या है, उसकी बीज दर क्या है, उसको कैसे रोपा जाता है, नर्सरी में कब ट्रांसप्लांट किया जाता है, ठीक है, नर्सरी से खेत में कब ट्रांसप्लांट किया जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई वेजिटेबल क्लासिफिकेशन। ऐसी सेम आपका यहाँ पे फ्रूट का क्लासिफिकेशन, हॉर्टिकल्चर, ये आप भाई मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको तो आपको कवर अप करना ही करना है हॉर्टिकल्चर को। अगर ये कवर अप नहीं है तो बिल्कुल भी एग्जाम देने मत मत जाना भाई। नेक्स्ट आपका फ्रूट का क्लासिफिकेशन, सेम इसी टाइप से आपका फ्रूट का क्लासिफिकेशन होता है जैसा वेजिटेबल का होता है। नेक्स्ट आपकी बहुत सारी प्रोपोगेशन मेथड होती है इसमें कि भाई अनार को कैसे रोपा जाता है, अंगूर को कैसे प्रोपोगेट किया जाता है, यानी इनका प्रवर्धन कैसे किया जाता है, ठीक है। बिनियरी ग्राफ्टिंग, बर्डिंग वगैरह आपने ऑलरेडी ये सारी चीजें पढ़ी होंगी ट्वेल्थ में कहीं ना कहीं। नेक्स्ट आपके यहाँ पे जेम जेली से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आईएमपी जेम जेली, ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप सभी को ऑलरेडी पता है, ट्वेल्थ में भी आपके जेम जेली में अंतर आया करते थे एग्जाम में, तो यहाँ पे भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। लेकिन ये बात यहाँ पे स्टूडेंट याद रखना, एग्रीकल्चर के ट्वेल्थ में और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तैयारी करने में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। ट्वेल्थ में ऐसा होता है रट के पेपर में लिखा हो, ऐसा यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे जितना ज्यादा थ्योरी बेस्ट करने की कोशिश करोगे बेनिफिट आप सभी को उतना ज्यादा होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपकी यहाँ पे प्लांट प्रोटेक्शन, प्लांट प्रोटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें आपके बीड्स हो गए, बीड्स कंट्रोल की मेथड्स हो गई, आपकी पैथोजन रोग वगैरह से संबंधित क्वेश्चन आते ही आते एग्जाम में, ठीक है। इनकी बहुत सारी आपकी दवाई वगैरह होती है, फ्लूक्लोरिन, लासो वगैरह, इनसे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं। ये भी पूछता है किस बीड का वैज्ञानिक नाम पूछ लेगा, बीड कौन सा, जैसे सत्यानाशी है, एक वर्षीय है, द्विवर्षीय है, बहुवर्षीय है, कैसा खरपतवार है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपके मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है एग्रीकल्चर के, इन पे आपको बिल्कुल यहाँ पे कमांड करने की कोशिश करनी है भाई। अगर आपके ये टॉपिक कवर नहीं होते तो एग्जाम मत देना, ठीक है, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है और अभी तक आपको ऑलरेडी किसी ने ऐसा नहीं बताया होगा, तो इसलिए फोकस जरूर करना भाई।
नेक्स्ट आपकी बात करते हैं यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री, ये भी एक मोस्ट यहाँ पे वेटेज वाला जो है आपका सब्जेक्ट है, 50 क्वेश्चन आते हैं इससे, ठीक है। और 50 क्वेश्चन जिसमें आपका एनिमल एनाटॉमी एक से दो क्वेश्चन देखे जाता है, एनिमल ब्रीड्स हो गया आपका दो से तीन क्वेश्चन ये मान के चलिएगा, एनिमल ब्रीडिंग हो गई आपकी, ठीक है, एनिमल ब्रीडिंग आपके तीन से चार क्वेश्चन देखे जाती है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है ये यहाँ पे, ब्रीडिंग और ब्रीड्स दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे animal management and care most important topic, चार से पांच क्वेश्चन ये आपने को देके ही देके जाता है एग्जाम में, चार से पांच क्वेश्चन ये मान के चलिएगा आप, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आवाज से संबंधित क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट आपका poultry very very important topic है भाई, यहाँ पे पोल्ट्री आपका मुर्गी पालन बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं इससे, मुर्गी पालन डिसीज वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रानीखेत वगैरह डिटेल्स में क्वेश्चन पूछ लेता है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है पोल्ट्री। नेक्स्ट आपका यहाँ पे एनिमल न्यूट्रिशन, इससे क्वेश्चन आते हैं, साइलेज है वगैरह मोस्ट इंपोर्टेंट ये आपका। Animal disease very very important topic हो गया, ठीक है, एनिमल डिसीज भी बहुत सारे आपके रोगों से संबंधित क्वेश्चन पूछता है, उनके रोग कारक के नाम पूछता है, वैक्सीनेशन पूछता है, कब कैसा वैक्सीनेशन होना चाहिए। यहाँ पे डेयरी फर्स्ट हो गया, डेयरी सेकंड हो गया, इसमें मिल्क का संगठन वगैरह आ जाता है आपका। डेयरी सेकंड आपका यहाँ पे पनीर, दही, मावा वगैरह इनसे क्वेश्चन आते हैं, इनका संगठन पूछ लेता है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है भाई, यहाँ पे ऑलरेडी को कंप्लीट करके रखना, बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, ऑलरेडी मैंने क्वेश्चन डाल रखे हैं, आप एक बार क्वेश्चंस के पैटर्न को देखना, syllabus कंप्लीट करने की कोशिश करना। मैं जल्दी यहाँ पे syllabus आप सभी जो है आपके साथ नोट्स वगैरह यहाँ पे लॉन्च करने वाला हूँ अपने mp pat के, तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स उसमें प्रॉपर तरीके से मैंने एकदम डिफाइन किया हुआ है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मेरे को जरूर बताना कमेंट करके, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट अपन बात करते हैं बायोलॉजी की। आप सभी को पता है जी वन टू थ्री ग्रुप में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स वगैरह सारे आपके इसमें आते हैं, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन आते हैं आपके बायोलॉजी के, ये भी इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी ऑलरेडी, ठीक है। और इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो रटने रटने वाली होती है, ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं ऑलरेडी ऐसी। जिसमें साइटोलॉजी हो गया आपका, साइटोलॉजी इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर बात करूँ तो सेल डिवीजन मोस्ट आईएमपी है, मोस्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सेल डिवीजन। एक से दो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ज्यादा क्वेश्चन इसका ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं सेल डिवीजन के, मैं यहाँ पे बता दूं, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे प्लांट ब्रीडिंग हो गया मोस्ट इंपोर्टेंट, जेनेटिक्स इसमें मेंडल्स लॉ से क्वेश्चन आते हैं, तो दो से तीन क्वेश्चन आप इसके मान के चलिएगा, ठीक है। एक आध क्वेश्चन आपका मेंडल्स लॉ से पूछ लेगा, एक आध क्वेश्चन डीएनए आरएनए लिंकेज वगैरह से पूछ लेता है। नेक्स्ट आपकी स्टडी ऑफ फैमिली, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है एग्रीकल्चर में भी और बायोलॉजी में भी, दोनों जगह से इसमें क्वेश्चन आते हैं, तो इसको तो स्टार लगा लो इस टॉपिक पर, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आपका प्लांट टिश्यू हो गया, plant tissue parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, very very important question आते हैं, आते ही आते हैं, आप ये मान के चलेगा तीन क्वेश्चन मिनिमम, मिनिमम तीन क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन आते आते हैं इस एग्जाम इस टॉपिक से। नेक्स्ट आपका प्लांट हार्मोन्स, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन आप इससे मान के चलिएगा आते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट आपका root stem and leaf, very important topic है भाई ये, ठीक है, ये एग्रीकल्चर में भी काम आता है ये टॉपिक, तो दो से तीन क्वेश्चन आप इससे मान के चलिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई आपका। नेक्स्ट आपका एंटोमोलॉजी, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंटोमोलॉजी, ठीक है, कीट विज्ञान, मधुमक्खी, रेशम कीट विज्ञान, लाख कीट, क्वेश्चन आते ही आते हैं, मधुमक्खी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। मधुमक्खी की आपसे पूछ लेता है कौन मधुमक्खी रोग रॉक मधुमक्खी कौन सी है, क्या कैसा सारा पैटर्न इसमें पूछता है, मधुमक्खी के रोग वगैरह भी पूछता है, इनको याद रखना, ठीक है। यहाँ पे फिर आता है अर्थवॉर्म, इससे एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आते आते हैं अर्थवॉर्म से आपका कॉकरोच हो गया, ग्रासहॉपर हो गया, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, याद करके रखना भाई, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक है ये, अपने को बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में। आप एग्जाम पे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देख लेना, बेसिक क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में, ठीक है। Plant physiology very important topic, अगर बायोलॉजी में करना है तो इस टॉपिक को इनको जरूर करना भाई। प्लांट फिजियोलॉजी जिसमें फोटोसिंथेटिक्स, रेस्पिरेशन एंड ट्रांसपिरेशन, मतलब आपका प्रकाश संश्लेषण, श्वसन और बाष्पोत्सर्जन, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। तीनों टॉपिक आपके यहाँ पे दिए हुए हैं, क्वेश्चन आते आते एग्जाम में, ठीक है। ये मान के चलिएगा, मैं आपको कभी कभी इसमें आठ क्वेश्चन तक भी आए हूँ प्रीवियस में, आठ से दस क्वेश्चन इस टॉपिक से, ठीक है। तो आप इसकी अहमियत समझ सकते हैं क्या है प्लांट फिजियोलॉजी की अहमियत बायोलॉजी में, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एनिमल क्लासिफिकेशन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको करना है कि नहीं करना है। बाकी क्वेश्चन कभी कभी एक, एक दो क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो ये आपकी बायोलॉजी हो गई। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे केमिस्ट्री की, तो बेसिक केमिस्ट्री आती है, 25 क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री के आएंगे एग्जाम में, ठीक है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आते हैं, जिसमें एटम स्ट्रक्चर आपका हो गया, जिसमें बोहर मॉडल, थॉम्सन मॉडल, इनसे क्वेश्चन पूछ लेता है। कभी कभी तो ये पूछा हुआ है कि नाइट्रोजन में परमाणु संरचना, संख्या वगैरह, इनसे क्वेश्चन पूछ लेता है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो अपने को परेशान नहीं होना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, बट इसको कवर अप कर लेना, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन आते हैं। Chemical bonding most important topic, chemical bonding तीन से चार क्वेश्चन अपने को देके जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। आपके सारे जितने भी बॉन्ड होते हैं, सहसंयोजी बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड, उनसे क्वेश्चन आते हैं, तीन से चार क्वेश्चन देके जाता है ये। Chemical equilibrium very very important topic, तीन से चार क्वेश्चन ये टॉपिक देके जाता है, इसमें पीएच, पीओएच अपने से एग्जाम में पूछता है। पीएच दे देगा, पूछ लेगा सात पीएच है, इसका पीओएच क्या होगा, ठीक है, ये आपने को लिख देगा पांच पीओएच है, इसका पीएच क्या होगा, ऐसे क्वेश्चन पूछता है लॉग वगैरह लगा के, ठीक है। तो केमिकल इक्विलिब्रियम, केमिकल इक्विलिब्रियम यानी रासायनिक साम्य मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, इसको कवर करना भाई। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आता है colloid. Colloid very important topic, आप सभी को ऑलरेडी पता है प्रीवियस ईयर में, इसलिए किसी भी टॉपिक को अपन कम नहीं समझ सकते। नेक्स्ट आपका आता है GOC, general organic chemistry, very important topic है, इसके बिना तो केमिस्ट्री अधूरी है भाई। प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन भले इस टॉपिक से नहीं आए थे, बट बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अपन इसको नहीं सोच सकते कि भाई प्रीवियस ईयर में नहीं आए थे तो इस साल नहीं आ सकते। मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। थोड़ा सा वेटेज भी है, पांच से छह क्वेश्चन ये देखे जाता है अपने को, इसलिए इसको करने की जरूरत है भाई टॉपिक को। आइसोमेरिज्म आपकी बहुत सारी इसमें क्वेश्चन पूछता है। हाइड्रोकार्बन आपको करना हो तो करो, नहीं करना है तो नहीं करो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, एक आध क्वेश्चन आता है, ठीक है। बायोकेमिस्ट्री इसको करना बहुत ज्यादा जरूरी है, आप किसी भी टॉपिक को करो या नहीं करो, बायोकेमिस्ट्री मोस्ट इंपोर्टेंट, बायोकेमिस्ट्री और GOC very very important topic है ये। Vitamin, carbohydrate, protein, fats, very important topic biochemistry है भाई, मोस्ट इंपोर्टेंट है, करना ही करना है ये तो। सॉल्यूशन हो गया, ये आपको करना है नहीं करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी ये टॉपिक आपको करने ही करने हैं भाई, मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता दूं, ठीक है। केमिस्ट्री में अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो ये चीजें आपको करनी ही करनी पड़ेगी, अगर अच्छा कॉलेज चाहिए। बाकी लोस चाहिए पढ़ना है आपको, हॉर्टिकल्चर वगैरह करना है तो आप आराम से एग्रीकल्चर पशुपालन करके थोड़ा बहुत केमिस्ट्री पढ़ के आराम से कॉलेज ले लोगे। बाकी अच्छा स्कोर चाहिए, जबलपुर, रीवा, टीकमगढ़ वगैरह चाहिए तो इनको आपको ये ऑलरेडी सारी चीजें करनी पड़ेगी।
मैथ्स यहाँ पे 25 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। मैथ्स में 25 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपकी एपी, जीपी, एचपी, लॉग और स्टैटिक्स ये इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपके सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई। मैं किसी को भी यहाँ पे ये नहीं बोल सकता कि इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी भी किसी भी टॉपिक से एक पर्टिकुलर टॉपिक को टारगेट करके मैथ में क्वेश्चन दे देता है। मैथ में आपके 8 से 10 क्वेश्चन लॉग से कई बार आए हुए, कई बार क्या हुआ कि एक सिर्फ एपी पूछा हुआ है, एच और जीपी पूछा हुआ है, जबकि लॉग स्टैटिक्स से क्वेश्चन इन दिए। तो ये मैथ्स का पैटर्न होता है। मैथ्स में सारे टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट है, कवर अप कर लेना भाई, ठीक है। बाकी फिजिक्स की बात करते हैं तो 25 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के आते हैं, जो कि इसमें से आप ये मान के चलिएगा कि 20 क्वेश्चन तो आपके थ्योरी बेस्ड आते हैं, 20 क्वेश्चन, 18 से 20 क्वेश्चन थ्योरी, बाकी आपके बचे हुए क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करने के लिए आते हैं। तो इसमें लाइट फर्स्ट लाइट सेकंड से बिल्कुल थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हीट, इससे सबसे ज्यादा थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। 4 से 5 क्वेश्चन हीट से आते आते एग्जाम में, तो इसको जरूर कवर कर लेना, बेसिक क्वेश्चन आते हैं। मैंने आप सभी को ऑलरेडी बताया हुआ था, शॉर्ट नोट्स क्रिएट कर लेना फिजिक्स के, शॉर्ट नोट्स बहुत काम आते हैं। इसके बाद आती है आपकी ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, इसको भी कवर कर लेना। नेक्स्ट आपकी आती है electricity first, electricity second, fourth, ये आपके इलेक्ट्रिसिटी एक एक क्वेश्चन चारों से आते हैं, तो 4 क्वेश्चन इनसे आप मान के चलिएगा, 4 क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन आते हैं भाई इनसे। नेक्स्ट आपकी फ्रिक्शन एंड मशीन हो गया, मोस्ट इंपोर्टेंट घर्षण और मशीन, क्वेश्चन 1 से 2 क्वेश्चन आप मान के चलिएगा इससे आते हैं। ये आपका S H M most important है, इसको भी कवर कर लेना, 2 से 3 क्वेश्चन अपने को ये दे के जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे मान के चलिए क्वेश्चन का पैटर्न थोड़ा सा ऊपर नीचे रहता है, बाकी आप किसी से ज्यादा क्वेश्चन कभी पूछ लेता है, किसी से कम क्वेश्चन पूछ लेता है। अपने को सारे टॉपिक यहाँ पे पढ़ने पड़ेंगे, और मैं आपको ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ कि शॉर्ट नोट्स क्रिएट कर लेना फिजिक्स केमिस्ट्री के, आपको एग्जाम के टाइम पर बहुत ज्यादा यहाँ पे काम आने वाले हैं। मैं अभी सभी स्टूडेंट्स को बता दूं, आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी ऑलरेडी सुस्त अवस्था में होंगे, डोरमेंसी स्टेज में होंगे, उनको अभी कुछ भी पता नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए अभी भी सीरियस हो जाओ, आप सभी के पास ऑलरेडी टाइम है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि 3 में 4 महीने का टाइम है, अब तो मैं एग्जाम निकाल ही नहीं पाऊंगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक एक डेढ़ डेढ़ महीने में एग्जाम क्लियर हो जाते हैं, बस प्रॉपर मेंटेन तरीके से पढ़ना स्टार्ट कर दो तो आपके पास टाइम है। बाकी कोई भी प्रॉब्लम आती है, मैंने बताया हुआ है, INSTAGRAM TELEGRAM की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप मेरे से कोई भी हेल्प चाहिए हो पूछ सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।